यह मेरा यूट्यूब पे गार्डन का पहला वीडियो है तो प्लीज अपना प्यार दिखाएगा और सब्सक्राइब शेयर लाइक कमेंट्स करना मत भूलेगा और नए नए वीडियो के लिए नोटिफिकेशन बेल भी अन कर लीजेगा देखिए यह मेरा बेजिल का प्लांट है स्वीट बेजिल बोलते है उसके साइट में यह फ्लावर का प्लांट है और यह पूरा ही अच्छे से ग्रो हो रहा है विंटर में भी और यह है बेंगन का प्लांट जिसमें अभी फूल आ रहा है तो फल फूल रहा है उसमें चोटे-चोटे बेंगन भी बन रहा है मैं आ और उसके बाद पाजू में लगाया है टमाटर का प्लांट जो देसी टमाटर होते है राउंड वाले एकदम खटे वाले होते हैं उसका सीड मैंने लगाया था घर के टमाटर से ही लगाया था बड़ यह अच्छी तरह से बड़ा हो गया है ग्रो हो गया है और इसमें भी काफ बन रहा है कितना प्यारा चोटा सा है अभी काफी सारे बन रहा है जब बड़े होंगे तब आपको आपके साथ सेर करूंगी वीडियो बना के तो मुझे कमेंट्स में लिखेगा अगर कोई भी क्विरीज हो आपको यह मेरा पूरा बालकनी गार्डन है यह चेरी टोमेटोस है इसमें भी बालकनी गार्डन पूरा फ्लावर्स और वेजिटेबल का बनाया है तो अगर आपके पास भी कम जगा है और आप ग्रो करना चाहते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट में पूछेगा अगर कोई क्वेस्टन है और यह बालकनी मेरी 6 बाई 6 फूट की है तो इसमें भ लगाये हूँ है तो आप देखते रहे हैं यह मनी प्लांट है कैई साल पूरा नह है और यह मैंने मिंट लगाया है एकफ बेग में ही लगा हूँ है डौनों मिंट ही है जबल lequel कर पै आता है उसकी डाली निकल कर मैं grow कर रही हूँ और ये flower है जो मैंने September में उसके बीच से लगाया थै तो अभी जाके उसमें flowering आ रही है देखो कितना प्यारा है लगता है पूरा दिन इसे ही देखते रहे है इसमें भी काफी सारी बाट्स आ रही है तो अभी next time में काफी सारे फूल पी आएंगे और ये तो आपको पता ही है गुल्दाओदी इसमें भी काफी सारी colors है मैंने एक ही port में लगाया सब colors red वाले है ये light hair lavender और ये yellow और ये again red वाला और ये देखे ये button rose है button rose का ये ही season है मैंने side में उसमें mint भी लगाया है थोड़ा सा क्योंकि वो नहीं आपाए mealy bugs वगेरा क्योंकि हम क्योंकि जब हम tulsi basil वगेरे लगायते हैं तो कम से कम insects आते हैं ये दोनों balsam के हैं ये मैंने ready लिये है अभी और ये देखो grafted rose है कितना प्यारा है color भी इतना प्यारा है और size भी flower का बड़ा वाला है इसमें भी कली ओर आई हुए मुझे ये transplant करना भी बाकी है और ये dianthas है जो मैंने बीच से grow किया था और side में सब fenugreek है मेथी बोलते हैं न मेथी और कई सारे new plants इसमें अपने आपी grow हो रहे हैं पता नहीं है किस चीज का है क्योंकि काफी सारे बीच लगाए होए थे और ये अलाइसम है ये अभी grow कर रहा है ये भी मैंने बीच से उगाया था September, October में सभी मैंने बीच से उगाया थे अलग-अलग तो अभी वो flowering पे आये है तो अभी अलाइसम तो रहेगा ये में जून तक तो काफी रहेगा मुझे लगता है थोड़ा लेट ब्लूम किया है इसलिए काफी चलना चाहिए गर्मी में भी ये चलता है पत्या थोड़ी सूप चाती है और ये थाई बेजिल है जी से मरू आब भी बोलते है ये मेने एक रशिल बहुत मैं जून ऊजाई है ये मीठा नीम ज़ला पे एकश्ल्वी कंचेनर которых और मिणा फून लगा भी यहां पे है बर्टन रोज जी से बदेरेह एकदम मीनियर ब्लां यो चोटा सा शूगता है इसमें वाला इसमें वाइट है और पिंक कलर दो लगाए हुए और यह जैरेनियम है इसमें अभी बर्ड आई हुई है बड़ अब फ्लावरिंग नहीं है तो जब अगें फ्लावरिंग होगी तो वीडियो बना के शेयर करूंगी आपके साथ और यह स्रॉबेरी का प्लांट ह दो प्लांट है स्रॉबेरी के और देखें इसमें कितनी प्यारी सी स्रॉबेरी भी आई हुई चोटी चोटी इसमें भी है चोटी और यह अगें डायन्थस का है अभी इसको कट किया था तो अभी फ्लावरिंग नहीं है और यह जरबेरा का प्लांट है इसमें भी बर्ड है और दूसरा नाम तो मुझे पता नहीं, अगर हमारे यहां ऐसे छोटा मॉनिंग लोरी कहके सेल करते हैं, तो यह है, और यह दो अडेनियम मुझे गिफ्ट में मिले थे, तो इस साल इसमें फ्लावरिंग हुई है, अभी विंटर जल रहा है, तब इसमें फ्लावरिंग हो रही है, अभी देखते हैं, मुझे इस साल इसको कटिंग करके उसका कॉडेक्स ठीक बनाना है, तो अभी तो फ्लावरिंग हो रही है, इसलिए कट नहीं कर सकते हैं, देखो कितना बड़ा है, हाइट में इतना बड़ा हो गया है, क्योंकि वो गिफ्ट में मिला है, तो कोई पता नहीं है, क्यों कट नहीं किया उसने, अभी ये मुझे ठीक करना पड़ेगा दोनों को, और ये देखे, ये मेरा वाटर लीली का पॉंड है, ये भी काफी ग्रो करा, ये हाड़ी है, तो ग्रो कर रहा है, मगर अभी इसमें फ्लावरिंग नहीं है, ये समर में फ्लावर प्लावरिंगे इसमें, और उसमें मैंने काफी मचलिया भी रखी है, क्योंकि वो अलगी वगर अब प्राबलम होती है, तो वो मचली रखने से नहीं होगी, और ये देखिए, ये मैंने दूसरी बालकनी में भी वो जो रूम के बाहर होती है, छोटी बालकनी उसमें भी मैं मैंने काफी सारे पोते रख दिये है यह सब आलग अलग है यह सब मैंने दो फ्लोर में किया है अगर आपके पास कम जगह है तो आप यह आईडिया लगा सकते हैं एक मेने साइड में रखा है और यह वाला है वो तो पाइप के उपर डीस में रखा है सभी पोट आप देख लीजे आपके पास जगा कम है तो आप ये आईडिया भी लगा सकते हैं ये सब फ्लावरिंग प्लांट है जो उपर है और ये सब मैंने चकुंदर बीट लगाया हुआ है देखिए इसमें बीट है कई सारे यानि कि गोबी का प्लांट है दोनो ये भी अच्छे से ग्रो करें इसको क्या है पूरे दिन की संलाइट चाहिए तो मुझे यहाँ पे मेरे पूरे दिन की धूप आती है तो मैंने यहाँ पे रखती है सब फ्रूट और वेजिटेबल के प्लांट इतने भी है ये भी मैरे मैंने सब अलग अलग टाइम पे लगाए थे तो इसलिए एक के बाद एक ग्रो करेगा तो मुझे अच्छा क्रॉप भी मिलेगा और यह मैंने लसू नुगाया है ग्रीन चीसे बोलते है इक बार इसकी हार्वेस्टिंग हो गए तो अभी यह फिर से ग्रो हो रहा है और यह दूसरी बालकनी इसमें मैंने आलू लगाये थे यह टमाटर का प्लांट है और यह आलू का यह तो पता नहीं बड़ा ही होते जा रहा है अभी दो तीन महीन हो गए मगर पता नहीं आलू कब हार्वेस्ट होंगे तो मैं आपके साथ जरूर सेर करूंगी अगर हार्वे दे रहा हो तो यह रेडवाला है वो बीट का प्लांट है चकुंदर का और यह दोनों गोबी के हैं और यह फिर बेंगन का प्लांट है इसमें तीन प्लांट लगे हैं मगर वो एक ही अच्छे से ग्रो हो रहा है इसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है अब देखते ह जगह नहीं हो और में कुछ नहीं कर सकती है अगर आपका मन होगा तो आप छोटी सी बालकनी में भी काफी सारे वेजिटेबल्स और फ्लावर्स भी ले पाएंगे ये देखे ये मेरा ये मेरा दहलिया का प्लांट है अगर वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और चैनल का नॉटिफिकेशन बेल भी अन कर लीजेगा स्टे ट्यून थैंक यू